सभी को नमस्ते। आज हम कक्षा-दशमी का शेमुषी पाठ्यपुस्तक भाग 2 का द्वादशः पाठः अन्योक्तयः इसका अभ्यास कार्य करते हैं। सर्वप्रथम प्रश्न है, एक पदेन उत्तरं लिखत। कस्य शोभा एकेन राजहंसेन भवति? किसकी शोभा एकमात्र राजहंस से होती है? तो सरोवरस्य या सरसः, तालाब की शोभा। सरसः तीरे के वसन्ति? तालाब के किनारे कौन निवास करते हैं, रहते हैं? बकाः, बगुले। कः पिपासितः म्रियते? कौन प्यासा ही मरता है? चातकः, चातक नामक पक्षी प्यासा ही मर जाता है, परंतु कभी भी धरती पर गिरे हुए पानी का ग्रहण नहीं करता है। के रसाल मुकुलानि समाश्रयन्ते? कौन आम के जो फूल हैं उनका आश्रय लेते हैं? भृंगाः, भौरे। अम्बोदाः कुत्र सन्ति? बादल कहाँ हैं? तो गगने, गगन में, आकाश में बादल हैं। आगे दूसरा प्रश्न है, अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। ऊपर लिखे जो प्रश्न हैं उनके उत्तर संस्कृत भाषा में लिखना है। तो सर्वप्रथम प्रश्न है, सरसः शोभा केन भवति? तालाब की शोभा किससे होती है? तो उत्तर है, सरसः शोभा एकेन राजहंसेन भवति। तालाब की शोभा एक राजहंस से ही होती है। चातकः किमर्थं मानी कथ्यते? चातक जो पक्षी है वह किस लिए मानी का तात्पर्य है स्वाभिमानी कहा जाता है। चातक पक्षी को किस लिए स्वाभिमानी कहा जाता है? तो चातकः धरायाः जलं न पीत्वा पुरंदरं वर्षा जलं याचते, अन्यथा पिपासितः एव म्रियते, अतः चातकः मानी कथ्यते। चातक जो नामक पक्षी है वो धरायाः माने धरती में गिरा हुआ जो जल है न पीकर पुरंदरम, पुरंदरम शब्द का अर्थ होता है इंद्र, इंद्र से वर्षा जल की याचना करता है अथवा प्यासा ही मरता है, इसलिए वह स्वाभिमानी पक्षी कहलाता है। मीनः कदा दीनां गतिं प्राप्नोति? मीन माने मछलियाँ कब दीन गति को प्राप्त होता है? मछली कब दीन गति को प्राप्त होता है? तो यदा सरः संकोचम अंचति तदा मीनः दीनां गतिं प्राप्नोति। जब तालाब संकुचित हो जाता है, सूख जाता है, तभी मीन माने मछली दीन गति को प्राप्त होता है। कानि पूरयित्वा जलदः रिक्तः भवति? किनको पूरा करके या भर करके जल से परिपूरित करके बादल रिक्त होता है? तो नाना नदी नदशतानि च पूरयित्वा जलदः रिक्तः भवति। नाना नदी अनेक नदियों को, नदशतानि सैकड़ों नालों को भर करके बादल खाली हो जाते हैं। वृष्टिभिः वसुधां के आर्द्रयन्ति?
वृष्टिभिः, वृष्टिभिः शब्द का अर्थ होता है बारिश से, वर्षा से। वसुधाम धरती को कौन गीला करते हैं? तो वृष्टिभिः वसुधाम अम्बोदाः आर्द्रयन्ति, वर्षा से धरती को बादल ही गीला करते हैं। अब आगे गीला करते हैं या भिगा देते हैं। तीसरा प्रश्न है, अधोलिखित वाक्येषु रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणं कुरुत। जो नीचे दिए हुए वाक्य हैं उनमें जो रेखांकित पद हैं उसको लेकर प्रश्न निर्माण करना है। सर्वप्रथम है मालाकारः तोयैः तरोः पुष्टिं करोति। मालाकार माली जो है तोयैः जल से पेड़ की पुष्टि करता है, माने पेड़ को सींचता है, जल के माध्यम से उसको हृष्ट पुष्ट कर देता है। तो मालाकार कई ही तरोः पुष्टिं करोति, मालाकार जो है किससे पेड़ की पुष्टि करता है, पुष्ट कर देता है, तृप्त कर देता है। भृंगाः रसाल मुकुलानि समाश्रयन्ते, भौरे जो हैं जो रसाल मुकुलानि, जो आम की जो मंजरियां हैं, फूल हैं, उनका आश्रय लेते हैं। तो कानि भृंगाः कानि समाश्रयन्ते। पतंगाः अंबरपतम आपेदिरे, जो पतंग का तात्पर्य है एक चिड़िया, पक्षी जो है अंबरपतम आकाश मार्ग पहुंचते हैं, आकाश मार्ग में पहुंच जाते हैं, आपेदिरे पहुंच गए। तो इसका प्रश्न निर्माण है के। जलदः नाना नदी नदशतानि पूरयित्वा रिक्तोस्ति। जलद बादल अनेक नदियों को और सैकड़ों नालों को भर करके रिक्त होता है, तो इसका है कह। चातकः वने वसति, चातक नामक पक्षी वन में रहता है, निवास करता है। तो चातकः कुत्र अथवा कस्मिन, क्योंकि स्थानवाचक होने से कुत्र है और वने सप्तमी विभक्ति एक वचन है तो कस्मिन का प्रयोग हुआ। प्रश्न संख्या चतुर्थः, अधोलिखितयोः श्लोकयोः भावार्थं स्वीकृत भाषया लिखत। जो नीचे दिए हुए जो दो श्लोक हैं उनको स्वीकृत माने आपने जिस भाषा का चयन किया है, यदि आप इंग्लिश मीडियम है तो इंग्लिश में और हिंदी माध्यम है तो हिंदी भाषा में आपने इन दो श्लोकों का अर्थ लिखना है। तो पाठ जब पढ़े थे उसी में इसका अर्थ है, तो अलग से यहाँ पर दिया नहीं गया, वहाँ से देख सकते हैं आप। प्रश्न संख्या 5, अधोलिखितयोः श्लोकयोः अन्वयं लिखत। अब जो नीचे दिए हुए जो श्लोक हैं उनका अन्वय लिखना है। आपेदिरेम्बरपतं परितः पतंगा भृंगारसालमुकुलानि समाश्रयन्ते संकोचमञ्चति सरस्त्वयि दीन दीनो मीनोनुहन्त कतमां गतिमभ्युपैतु। अब दूसरा है आश्वास्य पर्वतकुलं तपनोष्ण तप्त मुद्दामदा व विदुराणि च काननानि नाना नदी नदशतानि च पूरयित्वा रिक्तोऽसि यज् जलदसैव तवोत्तमाश्री। तो इन दोनों का अन्वय इस प्रकार है। देखिए, पतंगाः परितः अंबरपथम् आपेदिरे, भृंगाः रसालमुकुलानि समाश्रयन्ते, सरः त्वयि संकोचमञ्चति हन्त दीन दीनः मीनः नु कतमां गतिम् अभ्युपैतु। दूसरा है तपनोष्णतप्तं पर्वतकुलम् आश्वास्य उद्दामदाव विदुराणि काननानि च आश्वास्य नाना नदी नदशतानि पूरयित्वा च हे जलद यद् रिक्तः असि तव सा एव उत्तमः श्रीः। प्रश्न संख्या 6। उदाहरणमनुसृत्य संधिं संधि विच्छेदं वा कुरुत। यहाँ पर उदाहरण के अनुसार आप संधि और संधि विच्छेद करना है। जैसे यहाँ पर अन्य जमा उक्तयः, अन्यधन उक्तयः, अन्योक्तयः, यहाँ है गुण संधि। अब आगे देखते हैं इसी के अनुसार निपीतान्यम्बूनि डैश, यहाँ पर उपकारः बराबर कृतोपकारः, तपन प्लस रिक्त स्थान तपनोष्ण तप्तम, तव प्लस उत्तमा, न प्लस एतादृशी। तो यहाँ पर है सर्वप्रथम निपीतानि प्लस अम्बूनि, निपीतान्यम्बूनि। दूसरा कृतधन उपकारः, कृतधन उपकारः, कृतोपकारः। तीसरा है तपनधन प्लस तपनोष्ण तप्तम, तो उष्णतप्तम, उष्णतप्तम तीसरा हो गया। चौथा है तव प्लस उत्तमा, तवोत्तमा, और न प्लस एतादृशाः, नैतादृशाः। तो पहला देखिए निपीतान्यम्बूनि, यहाँ है यण संधि, दूसरा है गुण संधि, तीसरा भी गुण संधि, चौथा भी गुण संधि और पांचवा है वृद्धि संधि। अब आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या इसी का भाग आ, यथा पिपासितः अपि बराबर पिपासितोपि। अब यहाँ पर है विसर्ग संधि है, यहाँ पर दो संधियाँ हो चुकी हैं। पहले तो सर्वप्रथम है विसर्ग को उ हुआ, फिर अ और उ मिलकर ओ होते हैं, फिर ओ के बाद फिर जो तीसरी संधि है यहाँ पर वो है पूर्व रूप संधि। तो यहाँ पर तीन संधियाँ हैं। तो इसी प्रकार यहाँ पर है कोपि रिक्तोसि मीनः प्लस अयम सर्वेपि, तो इनका पहला है कह धन अपि, दूसरा है रिक्तः धन असि, तीसरा मीनः प्लस अयम का मीनोऽयम, सर्वे प्लस अपि सर्वेपि। तो ये सारे के सारे पूर्व रूप संधि के उदाहरण हैं। अब आगे इसी का भाग ई, यथा सरसः भवेत् सरसो भवेत्।
अब देखते हैं, खगः प्लस मानि डैश नु मीनोनु, पिपासितः प्लस वा डैश पुरतो मा। अब इसका है खगः मानि खगो मानि डैश नु, तो यहाँ पर मीनः प्लस नु, पिपासितो वा, फिर आ गए पुरतः प्लस मा। अब इसी का आगे प्रश्न है ई भाग, यथा मुनिः प्लस अपि मुनिरपि, अब तोयैः प्लस अल्पैः डैश अपि अल्पैरपि, तरोः प्लस अपि डैश आर्द्रयन्ति। अब इसका उदाहरण तोयैरल्पैः, अल्पैः प्लस अपि तरोरपि, और अंतिम है वृष्टिभिः। तो ये है प्रश्न 6। अब सातवां प्रश्न है, उदाहरणमनुसृत्य अधोलिखितैः विग्रहवाक्यैः समस्त पदानि रचयत। अब जो विग्रह वाक्य दिए हैं उनके समस्त पद आपने बताने हैं। जैसे यहाँ पर पीतं च तत् पंकजं पीत पंकजं, राजा च असौ हंसः, भीमः च असौ भानुः, अंबरम एव पंथाः, उत्तमा च इयं श्रीः, सावधानं च तत् मनः तेन। तो सर्वप्रथम है राजा च असौ हंसः, राजा है यह हंस तो राजहंस। भीमः च असौ भानुः, भयंकर है यह भानु, भानु माने सूर्य, तो भीम भानुः। अंबरम एव पंथाः, अंबर ही आकाश ही जो मार्ग है, अंबर पंथाः। उत्तमा च इयं श्रीः, उत्तम है यह श्री, संपदा शोभा, तो उत्तम श्रीः। सावधानं च तत् मनः, सावधान मनः तेन सावधान मनसा। तो ये हो गया पूरा का पूरा पाठ बच्चों। इसका अभ्यास अच्छे से पढ़िए, करिए और कॉपी में लिखकर इसको बार बार याद करने का प्रयास करिए। धन्यवाद।